Hello guys, I am Ricky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. Physics चल रहा है और जो टॉपिक आज देखेंगे हम लोग इलेक्ट्रॉनिकी में वो है कैथोड किरणें, cathode rays. तो लास्ट तक बने रहिएगा, बेहतरीन नॉलेज मिलेगी आपको और आप समझ पाएंगे कैथोड किरणें आखिर होती क्या है। तो कैथोड किरणें हैं, जैसे इसका नाम है मित्र, आप यहाँ से समझ सकते हैं या हम कह सकते हैं कि निर्वात नलिका में कैथोड इलेक्ट्रोड से निकलने वाली एक ऐसी किरणें है ना, कैथोड इलेक्ट्रोड से निर्वात नलिका में कैथोड इलेक्ट्रोड और एनोड इलेक्ट्रोड, दो इलेक्ट्रोड होते हैं, उसके बीच में जो किरणें निकलती है उसको कैथोड किरणें कहते हैं। या अगर एक डिफिनेशन आप इसका देना चाहेंगे तो कैथोड किरणें वास्तव में किसी निर्वात नलिका में उत्पन्न इलेक्ट्रॉनों का पुंज होता है, है ना। क्या होता है? इलेक्ट्रॉनों का पुंज। अब देखिए हम इसको एक और से इसको आपके सामने पेश करते हैं पॉइंट टू पॉइंट और समझेंगे कैथोड किरणें क्या होता है। साथ ही साथ हम लोग दो तीन डिफिनेशन देंगे और आपके यह प्रयास होगा हमारा कि आपके दिमाग में अच्छी तरह से छप जाए कि आखिर कैथोड किरणें होती क्या है। तो पहला डिफिनेशन जो है, है ना, आप ये ये मान सकते हैं कि कैथोड किरणें वास्तव में, है ना, कैथोड किरणें वास्तव में वास्तव में निर्वात नलिका, है ना, किसी निर्वात नलिका में उत्पन्न, किसी निर्वात, अभी हम लोग समझेंगे इसको, किसी निर्वात नलिका में उत्पन्न, नलिका में, किसी निर्वात नलिका में उत्पन्न इलेक्ट्रॉनों का पुंज है, इलेक्ट्रॉन का पुंज है या इलेक्ट्रॉनों का इलेक्ट्रॉनों का पुंज है। यह क्या है? इलेक्ट्रॉनों का पुंज है। एक डिफिनेशन तो आपको सीधी सी बात है, कैथोड किरणें वास्तव में किसी निर्वात नलिका में उत्पन्न इलेक्ट्रॉन का पुंज है। अब निर्वात नलिका का मतलब क्या हुआ? यहां पर जो निर्वात नलिका कहा गया है इसका मतलब क्या हो गया? निर्वात मतलब आप जानते हैं वैक्यूम, है ना, और नलिका मतलब ट्यूब। तो वैक्यूम ट्यूब जिसको आप बोलते हैं, है ना, उसमें उत्पन्न इलेक्ट्रॉन का पुंज है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? कैथोड किरणें बोलते हैं। अभी इसका और भी एक दो डिफिनेशन हम आपके सामने लिखेंगे, इसको भी समझेंगे हम लोग साथ ही साथ, है ना। कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन की एक धारा भी होती है, आप इसका भी डिफिनेशन देखें, यहां से लिख, लिख देते हैं एक और। कैथोड किरणें, कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन की एक धारा होती है, इलेक्ट्रॉन की की एक धारा होती है। कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन की एक धारा होती है, है ना, एक धारा होती है जो विसर्जन नली में, जो विसर्जन नली में, विसर्जन नली मतलब आप जान ही रहे हैं वैक्यूम ट्यूब में, जो विसर् देखिए ये होता है वैक्यूम ट्यूब में ही, जो विसर्जन नली में है ना कैथोड इलेक्ट्रोड से एनोड इलेक्ट्रोड की ओर, कैथोड इलेक्ट्रोड से से एनोड इलेक्ट्रोड की ओर, से एनोड इलेक्ट्रोड की ओर, कैथोड इलेक्ट्रोड से एनोड इलेक्ट्रोड की ओर, है ना, गति करती है, की ओर गति करती है। एनोड से निकलेगी, है ना, और गति करते हुए कहां चल जाएगी, कैथोड की ओर जाती है, गति इलेक्ट्रोड की ओर गति करती है। अतः कैथोड किरणें अत्यधिक गतिशील, अतः कैथोड किरणें अत्यधिक गतिशील, अत्यधिक अत्यधिक गतिशील ऋणात्मक कणों का समूह है, ऋणात्मक कणों का समूह है, ऋणात्मक कणों का समूह है, या ऋणात्मक कणों का समूह होता है। और ये ऋणात्मक कण इलेक्ट्रॉन है, और ये ऋणात्मक कण, ऋणात्मक कण क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। मतलब ये जो ऋणात्मक कण होते हैं ये क्या कहलाते हैं, इलेक्ट्रॉन। तो एक डिफिनेशन जो आपने देखा, कैथोड किरणें वास्तव में किसी निर्वात नलिका में उत्पन्न इलेक्ट्रॉन का पुंज है, और दूसरा जो है कि कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन की एक धारा होती है। यहां पर देखिए क्या बोला, कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन की एक धारा होती है, है ना, जो विसर्जन नली में कैथोड इलेक्ट्रोड से कहां से निकलती है, कैथोड इलेक्ट्रोड से एनोड इलेक्ट्रोड की ओर, कैथोड इलेक्ट्रोड से एनोड इलेक्ट्रोड की ओर गति करती है, अर्थात गमन करती है। अतः कैथोड किरणें अत्यधिक गतिशील ऋणात्मक कणों का समूह है। क्या है, अत्यधिक गतिशील ऋणात्मक कणों का समूह है। और ये ऋणात्मक कण क्या कहलाते हैं, ऋणात्मक कण इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये ऋणात्मक कण क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन। देखिए इस इस डिफिनेशन से कुछ भी बाकी नहीं रह जाता। अगर आप समझना चाहेंगे बेहतरीन ढंग से समझ सकते हैं कि कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन की एक धारा होती है। एक नंबर, जो विसर्जन नली में कैथोड इलेक्ट्रोड से एनोड इलेक्ट्रोड की ओर गति करती है। दो हो गया, कैथोड से इलेक्ट्रोड की ओर गति करती है। तीसरा है कैथोड किरणें अत्यधिक गतिशील ऋणात्मक कणों का समूह है, ये तीन हो गया। और चौथा पॉइंट है, और ये ऋणात्मक कण इलेक्ट्रॉन होते हैं।
और ये ऋणात्मक क्या ना होते हैं, कण क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो कुल मिलाकर के यह बात तो समझ में आ जाती है कि जो इलेक्ट्रॉन का पुंज है या वो जो गति करती है कैथोड से इलेक्ट्रॉड की ओर, है ना, वो क्या है, वो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉनों का पुंज होता है, है ना, ऋणात्मक इलेक्ट्रॉनों का समूह होता है। ठीक है, तो कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन की एक धारा होती है, इलेक्ट्रॉन कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन की एक धारा है जो विसर्जन नली में कैथोड इलेक्ट्रोड से एनोड इलेक्ट्रोड की ओर गति करती है। अतः कैथोड किरणें अत्यधिक गतिशील ऋणात्मक कणों का समूह है। कैथोड किरणें क्या है, अत्यधिक गतिशील ऋणात्मक कणों का समूह है और ये ऋणात्मक कण इलेक्ट्रॉन होते हैं। और ये ऋणात्मक कण क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। देखिए अब दो डिफिनेशन, एक डिफिनेशन इसका और भी जान लीजिए, और भी आपको यह चीज जो है दिमाग में सेट कर जाएगा। जब कभी विसर्जन नली में इलेक्ट्रॉन के बीच, जब कभी, है ना, जब कभी विसर्जन नली में, जब कभी विसर्जन नली में, जब कभी विसर्जन नली में इलेक्ट्रोडों के बीच, इलेक्ट्रोडों के बीच, इलेक्ट्रोडों के बीच, इलेक्ट्रोड के बीच मतलब क्या, विसर्जन नली में जो कैथोड इलेक्ट्रोड है वह भी है और जो एनोड इलेक्ट्रोड है वह भी मौजूद है। तो इसलिए कहा गया जब कभी विसर्जन नली में इलेक्ट्रोडों के बीच अर्थात कैथोड इलेक्ट्रोड और एनोड इलेक्ट्रोडों के बीच, है ना, इलेक्ट्रोडों के बीच प्रेरण कुंडली द्वारा, प्रेरण कुंडली द्वारा, है ना, प्रेरण कुंडली द्वारा उच्च विभवांतर स्थापित किया जाता है। उच्च विभवांतर, उच्च विभवांतर स्थापित किया जाता है, स्थापित किया जाता है, मतलब जब उच्च विभवांतर स्थापित किया जाता है तथा नली में भरी गैस का दाब, तथा एक नंबर यहां समझ लीजिए, तथा नली में, है ना, भरी गैस का दाब, नली में भरी गैस का दाब जो प्रेशर होना चाहिए वह ten to the power minus two से ten to the power minus three millimetre, है ना, मिलीमीटर पारे के स्तंभ के बराबर होना चाहिए, मिलीमीटर पारे स्तंभ के बराबर होना चाहिए, पारे स्तंभ के बराबर होने चाहिए या बराबर होना चाहिए। अब देखिए इसमें पूरी तरह से विश्लेषित ढंग से है के बराबर, पारे के स्तंभ के बराबर होता है या होना चाहिए, के बराबर होता, के बराबर होता है, है ना। तो कैथोड से, तो कैथोड से थोड़ा सा वेट कीजिएगा, कैथोड से नीली, कैसी कलर है, नीली, तो कैथोड से नीली वर्ण रेखाएं निकलती है, नीली वर्ण रेखाएं निकलती है, निकलती है, और यही वर्ण रेखाएं निकलती हुई दिखाई देती है, नीली वर्ण रेखाएं निकलती हुई दिखाई देती है, निकलती हुई दिखाई देती है, निकलती हुई दिखाई देती है। इन्हें क्या बोलते हैं, इन्हें इन्हीं यह जो ब्लू कलर की जो रेखाएं निकलती हुई दिखाई देती है, इन्हीं को क्या बोलते हैं, कैथोड किरण बोलते हैं, है ना, दिखाई देती है, जिन्हें कैथोड किरणें कहते हैं या कैथोड किरण कहते हैं, जिन्हें कैथोड किरण कहते हैं, किरण कहते हैं। बहुत बेहतरीन है, इसमें आप इसका पूरा बखान समझ जाएंगे कैथोड किरण आखिर होता क्या है। तो क्या बोला, तीसरा डिफरेंस देखिए यहाँ पर, जब कभी विसर्जन नली में, है ना, जब कभी विसर्जन नली में इलेक्ट्रॉड के बीच, इलेक्ट्रॉड मतलब क्या, विसर्जन नली अर्थात वैक्यूम ट्यूब के अंदर दोनों ही इलेक्ट्रॉड है, कैथोड इलेक्ट्रॉड और एनोड इलेक्ट्रॉड, तो दोनों इलेक्ट्रॉड के बीच प्रेरण कुंडली द्वारा, है ना, प्रेरण कुंडली, इसका मतलब क्या हुआ, प्रेरण कुंडली का मतलब होता है जो कुछ दूरी पर रह करके भी काम करता है, है ना। जब कभी विसर्जन नली में इलेक्ट्रॉनों के बीच प्रेरण कुंडली द्वारा उच्च विभवांतर स्थापित होता है, हाई पोटेंशियल डिफरेंस, है ना, उच्च विभवांतर हाई पोटेंशियल स्थापित किया जाता है, तथा नली में भरी गैस का दाब, जो नली में भरी हुई गैस है उसका pressure ten to the power minus two से ten to the power minus three millimetre पारे स्तंभ के बराबर होता है, तो कैथोड से नीली वर्ण रेखाएं निकलती हुई दिखाई देती है। क्या होती है, कैथोड से नीली वर्ण रेखाएं निकलती हुई दिखाई देती है, जिन्हें कैथोड किरणें कहते हैं। इन रेखाओं को क्या बोलते हैं, कैथोड किरण बोलते हैं। देखिए इस डिफिनेशन में तो पूरी तरह से कैथोड किरणें हकीकत में क्या है ये पूरी तरह से बयां करती है, और कैथोड किरण का पता जो है आपको अगर चलना होगा तो वो क्या उसके लिए करना पड़ेगा, वह भी इसमें एक तरह से कहा गया है कि विसर्जन नली में इलेक्ट्रॉड के बीच प्रेरण कुंडली द्वारा उच्च विभवांतर स्थापित किया जाता है, है ना। क्या बोला सबसे पहले, विसर्जन नली में, समझ जाइएगा तो इससे संबंधित ऑब्जेक्टिव को आप तुरंत बना दीजिएगा, है ना। विसर्जन नली में इलेक्ट्रॉड के बीच प्रेरण कुंडली द्वारा, है ना, प्रेरण कुंडली द्वारा उच्च विभवांतर स्थापित किया जाता है। विसर्जन नली में इलेक्ट्रॉड के बीच प्रेरण कुंडली द्वारा उच्च विभवांतर स्थापित किया जाता है तथा नली में भरी गैस का दाब, जो नली में भरा हुआ गैस है उसका दाब, नली में भरी गैस का दाब ten to the power minus two से ten to the power minus three millimetre पारे स्तंभ के बराबर होता है। तो अब यहां पर समझिए कि नली में जो भरा हुआ गैस है उसका प्रेशर, अगर आपको यह पता करना है कैथोड किरणों के बारे में, तो नली में जो भरा हुआ गैस का प्रेशर है वो कितना होना चाहिए, तो ten to the power minus two से, है ना, ten to the power minus two से ten to the power minus three, ये किसमें है, मिलीमीटर पारा, यह जो है गैस के अंदर जो क्या प्रेशर रखना चाहिए तब आपको कैथोड किरण दिखाई देगा। तो आपको नली के अंदर, किस नली के अंदर, विसर्जन नली के अंदर जो गैस का प्रेशर होगा वह ten to the power minus two millimetre से ten to the power minus three millimetre. अगर भी आप इसको निकालना चाहेंगे तो ten to the power minus two का मतलब हो गया वन बटे टेन का स्क्वायर, ये हो जाएगा वन बटे हंड्रेड बराबर zero point zero one millimetre. ये जो है पारे का इतना प्रेशर होना चाहिए, इतना से, और जब इसको निकालेंगे तो ये हो जाएगा zero point zero zero one, इस जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर से, है ना, zero point zero zero one millimetre यह जो है पारे का प्रेशर होगा विसर्जन नली में। और इसी इतना ही पारे स्तंभ के प्रेशर पर जो है कैथोड से नीली वर्ण रेखाएं निकलने लगती है। जो दो इलेक्ट्रोड है, एक कैथोड इलेक्ट्रोड है और एक एनोड इलेक्ट्रोड है, तो जो कैथोड इलेक्ट्रोड है उससे जो है नीली वर्ण रेखाएं निकलती हुई दिखाई देती है, और इसी नीली रेखाओं को हम लोग क्या बोलते हैं, कैथोड किरण कहते हैं, है ना, कैथोड रेज कहते हैं। तो हमको लगता है कि आपको इसमें बात समझ में आ गई होगी कैथोड किरण क्या है, है ना। जब अब देखिए समझिए, जब किसी विसर्जन नली में, है ना, किसी विसर्जन नलिका में दोनों ही इलेक्ट्रोड है, कैथोड इलेक्ट्रोड भी है और एनोड इलेक्ट्रोड भी है, साथ ही जब उसमें प्रेरण कुंडली द्वारा उच्च विभवांतर दोनों के बीच में स्थापित किया जाता है, किसके किसके बीच में, विसर्जन नलिका के अंदर जो है एक एनोड इलेक्ट्रोड है, एक कैथोड इलेक्ट्रोड है, और दोनों के बीच क्या हुआ, उच्च विभवांतर जब स्थापित किया जाता है, है ना, और नल उस समय उस नली में, जिस नली में कैथोड इलेक्ट्रोड है और एनोड इलेक्ट्रोड है, उसके बीच जो प्रेशर होना चाहिए, है ना, वो प्रेशर, उसमें जो भरी हुई गैस का दाब होना चाहिए, वो पारे के ten to the power minus two millimetre से ten to the power minus three millimetre पारे स्तंभ के बराबर प्रेशर होना चाहिए। तब तब कौन सी घटना घटती है, तब उस विसर्जन नली के अंदर जो कैथोड इलेक्ट्रोड है उससे एक नीली वर्ण रेखाएं निकलती है, निकलती हुई दिखाई देती है, और इसी नीली वर्ण रेखाओं को हम लोग क्या बोलते हैं, कैथोड किरण कहते हैं। और हमको लग रहा है कि ये कैथोड से निकलती है, इसलिए इस किरण का नाम क्या हो गया, कैथोड किरण हो गया। इसको कैथोड किरण कहते हैं। और अगर आप समझना चाहें तो वो कैथोड किरण क्या है, मूल रूप से इलेक्ट्रॉनों का पुंज है, है ना। वो क्या है, निर्वात नलिका में उत्पन्न इलेक्ट्रॉनों का पुंज भी उसको कह सकते हैं। जब ये किरणें कैथोड के सामने नली से दीवार से टकराती है, अब देखिए आगे बढ़ते हैं। अब कहता है जब ये न, जब ये किरणें, जो किरणें निकली, नीली किरणें निकली, जब ये किरणें, है ना, जब ये किरणें कैथोड के सामने की नली से टकराती है, कैथोड, जब ये किरणें कैथोड के सामने की नली, कैथोड के सामने की नली से, नली से, नली के दीवार से टकराती है, नली के दीवार से टकराती है, है ना, दीवार से टकराती है तो प्रतिदीप्ति उत्पन्न करती है, तो प्रतिदीप्ति, है ना, प्रतिदीप्ति उत्पन्न करती है, प्रतिदीप्ति उत्पन्न करती है, उत्पन्न करती है। अब ये कह रहा है कि जब ये किरण कैथोड की नली से निकली तो जब ये किरण कैथोड के सामने की नली के दीवार पर, अब जो कैथोड से नीली वर्ण रेखाएं निकली तो अब ये किरणें जो कैथोड से निकली, यह जब कैथोड के सामने की नली के दीवार से, कैथोड के सामने की नली के दीवार, ये तो कैथोड के सामने की नली की दीवार से टकरा जाती है तो क्या करती है, प्रतिदीप्ति उत्पन्न करती है। प्रतिदीप्ति मतलब वो चमकने लगती है, प्रतिदीप्ति उत्पन्न करती है, जिसका रंग कांच की प्रकृति पर निर्भर करता है, है ना, जिसका रंग या जिसका कलर, जिसका रंग कांच की, है ना, जिसका रंग कांच की प्रकृति पर निर्भर करता है, कांच की प्रकृति पर निर्भर करता है, निर्भर करता है। अब कांच की प्रकृति जैसा होगी वैसा ही क्या होगा, उसका कलर होगा, है ना, जिसका रंग कांच की प्रकृति पर निर्भर करता है। अब कांच का कलर अगर लाल होगा तो वो किरणें लाल दिखाई देगी, कांच का कलर अगर ब्लू होगा तो वो ब्लू दिखाई, मतलब कांच की जो प्रकृति होगी वैसा ही वो किरण दिखाई देगा। तो मित्र, और इसका जो कैथोड किरण का खोज है वह 1870 में, इसका खोज किसने किया था, तो इसकी खोज 1870 ईस्वी में, है ना, कहीं कहीं अठारह सौ उनहत्तर भी है, 1870 ईस्वी में ब्रिटिश भौतिक वैज्ञानिक, ये ब्रिटिश के हैं, ब्रिटिश भौतिक वैज्ञानिक, ब्रिटिश भौतिक वैज्ञानिक विलियम क्रूक द्वारा किया गया। William, William Crookes, William Crookes, William Crookes द्वारा किया गया। इन्होंने ही इसका खोज द्वारा किया गया। तो यह भी हमको समझ में आ गया कि कैथोड किरण की खोज किसने की, तो कैथोड किरण की खोज 1870 में विलियम, है ना, वैज्ञानिक विलियम क्रूक द्वारा, विलियम क्रूक ने इनका खोज किया कैथोड किरणों का। तो ठीक है मित्र, आज हम लोगों ने कैथोड किरणों को समझा। इसमें जो मेन एक दो ऑब्जेक्टिव है कि अगर आपसे पूछा जाए कि कैथोड किरणें जब उत्पन्न की जाती है तो विसर्जन नलिका में जो गैस होता है उस पर प्रेशर कितना होता है, तो उसका प्रेशर 0.001 मिलीमीटर से 0.001 मिलीमीटर या ten to the power minus two millimetre से ten to the power minus three millimetre पारे के स्तंभ दाब के बराबर जो है उसके अंदर प्रेशर होती है।
और उसी विसर्जन नलिका के अंदर क्या होता है, कैथोड से वो किरणें निकलती है और एनोड की तरफ या जाती है, है ना, नीली वर्ण रेखाएं निकलती हुई दिखाई देती है। कहाँ से, कैथोड से, जिन्हें कैथोड किरणें कहते हैं। तो मित्र हमको लगता है, और देखिए जब ये कैथोड किरणें के सामने की नली की दीवार टकराती है तो प्रतिदीप्ति उत्पन्न करती है, जिसका रंग क्या होता है, कांच की प्रकृति पर निर्भर करता है। अब कांच का कलर जैसा है वैसा ही वह प्रकाश की कलर जो है वो कैथोड रे की दिखाई देगी। तो यही वीडियो को एंड करते हैं। स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।